देव भगवान, अल्लाह, खुदा, इश आदी नाम एक ही शक्ति के हैं वो कैसा है, कहा है, कैसे मिलता है, किसने देखा है ये प्रश्णवाचक चिन पूर्ण रूप से हटाने के लिए अवश्य सुनिये जगत गुरू तत्व दर्शी संतराम पालजी महराज के अम्रित वचन, सर्व पवित्र धर्मों के पवित्र शास्त्रों के आधार पर कर दो कर दो बोलो सत्वुर्देव कीजए बंदी छोड कबीर परमेश्वर जी कीजए बंदी छोड गरीब दास जी माराज जी कीजए स्वामी राम देवा नंजी गुरु माराज जी कीजए सर्वसंतों कीजए सर्वे बगतों कीजए दर्मी पुरसों कीजए स्री कासी दाम कीजए स्री छुडानी दाम कीजए स्री करौथा दाम कीजए स्री बर्वाला दाम कीजए साथ साहे गरिब नमो नमासत पुर्शकों नमसकार गुरु के नहीं सुर नर्मुन जनसादुआ संतों सर्वस्टी नहीं सत्गुरु साहब संत सब डंडो तंपरनाम आगे पीछे मज्ध हुए तिनकुँ जा कुर्बान नराकार निर्विसं काल जाल वैभंजनम निर लेपम निज निर गुनम अकल अनुप बेशंदुनम सो हम सुर्थी समापतं सकल समाना निर्टले उर्जवल हीरं बरहर दमं बेपरवा अथा है वार पार नहीं मदतं गरीब जो सुम रहशद होई गणना एक गलता ना करो अनुगर सोई पार सपद परवाना आदि गणे समनाउं गणनायक देवन देवा चरन कमलो लाउं आधन्त करूं सेवं प्रम सक्ती संगीतं रिदिश दिदाता सोही अवगत गुने अतीतं हम सत पुरस निर्मोही जगदंबा जगदीसं मंगल रूप मुरारी तनमन अर्पों सेशं बग्ति मुक्ति बंडारी सुर नर्म निजन जावें गर्मा विश्ण महेशा सेश सेश मुकगावें पुजय आज गणेशा इंद्र कुबेर सरीखा वरुन धरम राय जावें समर्थ जीवन जी का मन इच्छा पल पावें तेतिस कोटी अधारा जावें सेश अठासी उतरें भावजल पारा कट है यम की फासी तेतिस कोटी अधारा जावें सेश अठासी उतरें भावजल पारा कट है यम की फासी साथ साही करे जोरूं विन्ती करूं दरूं चरण परसी शे गुरु जी राम देवार नंद जी महराज ने दियोर नाम बकसी शे कोटी कोटी सिज़ दा करूं कोटी कोटी परणूं चरण कमल में राखियों में बंदी जा में गुलं कुर्ता हों गुरु देव का राम पाल दास का नाम गले प्रेम की जेवडी जहां खेंचो वाँ जाओं तो तो करो तो बावडूं दूर दूर करो तो जाओं जो राखो तो ही रहूं जो देव सोखों जै इब कैसत गुरू मिलें सब दुख आखों रोएं चरणों उपर सीस धरूं कहूं जो कैनी हो कबीर साइं मिलेंगे पूठेंगे कुसला तो आदी अंत की सब कहूं अपने दिल की बात हैं गुरू जी तुम ना भूलियो चाहे लाखे लोग मिल जाएं हम जैसे तुम को बहुत हैं तुम से हम को नहीं तुमरे विसारे क्या बनें मैं किस की सरण में जाओं सीव विरंच मुनिनारदा तिनके हर्दन समां अव गुन किये तुम भौत किये करत नमनी हारे बामें बंदा बक्ष दियो बामें गर्दन उतारे अव गुन मेरे बाप जी बक्सो ग्रीब नवाज जो मैं पूत कपूत हूँ बहुर पता कूनाज मैं अपरादी जनम का नकसिक बरे विकार तुम दाता दुख भंजना मेरी करो सबार प्रम पता प्रमात्मा पूर्ण ब्रम सारी स्रिष्टी के रचनहार कुल मालिक कबीर साहिब कबीर देव जी कि असीम करपा से आप पुन्यात्माओं को यह सत्संग सर्वन करने का सू बावसर प्राप्त हुआ पुन्यात्माओं को पुनकर्मी प्राणियों को मानो स्रीर प्राप्त होता है मानो स्रील प्राप्त और भी अत्यादिक विशेज पुनकर्मी प्राणी होते है उनको सत्संग सुनने को प्राप्त होता है उनके अंदर प्रमात्मा पाने की आत्म कल्लान करवाने की प्रेरना उत्पन होती है उनके सुब संसकारों के कारण उनके प्रभाव से जो पुन्यात्माए मानु स्रील प्राप्ट करके प्रमात्मा की खोज में इदर उदर साधना के लिए उसके पाने के लिए इदर उदर बटक रहे हैं जैसे प्यासा जल की खोज में इदर उदर जाता है उसको जहां कहीं भी कोई संदेश मिलता है कि वहां जल सरोत है तो वहीं वो दोड़ पड़ता है क्योंकि उसको प्यास लगी है इसी परकार प्रमात्मा की खोज में प्रमात्मा की पैसी आत्माए वो पुन्य कर्मी प्राणी जो मनु स्रील प्राप्ट है उस प्रमात्मा के सरोत को खोज रही है कोई कहीं जा रहा है कोई कहीं जा रहे हैं कोई कुछ साधना कर रहे हैं एक विशेश विचारनी विशे है कि जो विक्ति कोई प्यासा हो और वो किसी से ये पूछ रहा है कि मुझे प्यास लगी है जल कहां पराप्त होगा उसको कोई मिस गाइड करता है कि इस जिसान चले जाओ वहाँ एक बहुत बड़ा सरोवर है सवच जल है या कोई बताता है कि वहाँ एक हैंड पम्प है उसमें बहुत अच्छा जल है तो प्यासी आत्मा तो तुरंट उधर परस्थान करेगी ही करेगी अब वहाँ जाकर देखता है कि हैंड पम्प तो है लेकिन उसमें जल नहीं है वो कोशिस भी करता है उसको हिलाने डुलाने की तो फिर वहाँ कुछ समें के बाद वो चल पड़ता है कि बात बनी नहीं फिर किसी अन्ने से पूछता है वो कहता है कि वहाँ जल का बहुत अच्छा शरूत है बहुत अच्छा हैंड पम्प लगा हुआ है या कोई शरूर है वहाँ पर जाता है वहाँ भी उसको जल नहीं मिलता है तो अन्त में वो मर्चू को पराप्त हो जाता है यही दसा आज उन पुन्यात्माओं की है जो परमात्मा की प्यासमा है परमात्मा को पाने के लिए नाना परकार की साधनाए कर रहे हैं किसी ना किसी के कहे अनुसार जैसे कोई सरधालू कहता है कि हमारे गुरुदेव जी बहुत ही पहुँचे वे मापुरुश है और उनके सरण में जाने से उनसे दिख्षा लेने से आत्म का लान संभाव है तो परमु का प्यासा वो पुन्यात्मा उस व्यक्ती के कहे अनुसार वहां पहुँच जाता है उस हैंड पंप के पास अर्थात उस संत के पास वहां कुछ दिन रहता है उसके बताया नुसार साधना भी करता है या अर्थात एंड पंप को चलाता है साधना करता है उसकी पशचात उसको वहां भी निरासा हाथ लगती है तो फिर वो वहां से भी ठक के कहीं और खोज करता है अंत में जब उसको दूसरे स्थान पर भी ऐसा ही मिलता है तीसरे पर भी ऐसे ही खाली आता है अंत में वो नास्तिक हो जाता है उसकी अध्धात्मिक मर्टू हो जाती है और जिस कारण से वो परमात्मा की खोज कर रहा था कि मेरे पास पैसा हो मेरे पे आने वाली आपदाएं ना आवें जो प्राहर्द करम में होती है मेरा परिवार सुखी रहे परमात्मा मुझे धन दे क्योंकि जब तक अध्धात्मिक पूर्ण ग्यान नहीं होता सभी करमों से प्राणी प्रीचित नहीं होता तब तक परमात्मा की खोज दो ही कारणों से करता है मुख्य तोर पर पर्थम तो ये कि मेरे को धन पराप्त हो दूसरा संकट ना आवे या आया हुआ हो तो उसका निवारन हो वो तीशरे नंबर पर होता है कल्यान्स को अध्यात्मिक पूर्ण ग्यान जिसको नहीं है तत्व ग्यान नहीं तो जिस कारण से वो प्रमात्मा से संकट निवारन टेंसन लेस होने के लिए गया था जिस संत के पास और जिन साधनाओं को वो करता रहा और वहां से वो धनी बनने भी गया था उसको वहां से निरासा हाथ लगी दूसरे स्थान पर गया वहां भी निरासा हाथ लगी क्यों लगी क्योंकि सास्तर विधी को टाग कर जो मनमाना आचरन करते हैं उनको ने तो सुख होता है ने सिध्धी प्राप्त होती है ने ही उनकी गती होती है अर्थात योजलेस शिरीमत बगवत गीता अध्धाय नमर 16 के सलोक नमर 23 में ऐसा परमान है जिस कारण से जिन संतों के पास वो परभू प्यासी पुन्यात्मा गए वहां से उनको सास्तर विरुद साधना मिली ए विधी पुरुक साधना प्राप्त हुई और जो उपदेश देते हैं जो गुरु बने हुए हैं वो अधिकारी भी नहीं है और कुछ एक सरदालो बिना गुरु के ही साधना पर लगे हुए हैं जिस कारण से सास्तर विजी जाकर मनमानी आचरन मनमानी पूजाएं साधनाएं करने के कारण उनको कोई अध्यात्मिक लाब नहीं हुआ होता ही नहीं क्योंकि हमारे सद्गरंथ हमारे सास्तर परमान करते हैं शिरीमत भगवत गीता अध्याय नंबर 16 के सलोक नंबर 24 में तुरिंत कहा के अर्दुन इस से तेरे लिए करतव और आए करतव की विश्था में सास्तर ही परमान है अर्थात जो साधना आप जी ने करनी चाहिए जो भगती आप ने करनी चाहिए और ना करनी चाहिए उसको किसी के कहने सुनने से दंत कथा के आदार से ना तो करना प्राहरम करना चाहिए और नहीं चाहिए तेरे लिए सास्तर ही पर्मान हैं यानि जो सद्गरंथ हमें बताते हैं अपने सद्गरंथ जो पर्मान देते हैं कि ये साधना ये मंत्र और पूरन संत से लेकर किया जाए तो उसका मोक्स निश्चित है उसके संकट भी निवारन होते हैं तो हमारे मुख्य सद्गरंथ वैसे तो सभी सद्गरंथ आधरनिये हैं क्योंकि किसी ना किसी महापुरुष के मुखारविन से उचारित होते हैं उनके मुख कमल से उचारित वानी होती है जैसे अठारा पराण है ये भी सास्तर कहलाते हैं जैसे उपनिस्त हैं ये भी सास्तर कहलाते हैं लेकिन जो सास्तर जो सद्गरंथ गौड गीवन हैं परभुदत हैं वही सास्तर परमाणित हैं उन्हीं सास्तरों से पूजा की विधी को ग्रहन करना चाहिए वो कौन-कौन से हैं जैसे उपनिस्त क्या चीज है ये किसी विक्ती रिशी संत साधक की अपने अनुभाव की करती होती है उसके अपने जीवन काल में जो भी उसने उपलब्दी हुई जिस साधना से वो अपना अनुभाव उसमें लिख देता है यदि उसका अनुभाव पवीतर सद्गरंथों से मेल खाता है तो साधना ठीक है उसमें लिखा हुआ विवरन ठीक है यदि सद्गरंथों से मेल नहीं खाता है अब सद्गरंथ कौन से है पवीतर वेद पवीतर स्रीमद भगवत गीता पवीतर वेद जो है ये परमात्मा के दिये हुए हैं गौड गीवन है और पवीतर स्रीमद भगवत गीता भी गौड गीवन है अब पवीतर चारोवेद रिगवेद यजुरवेद सामवेद और अथरवेद और ये तो चारवेद हैं जो इजली एविलेबल हैं सुलब हैं सब के पास तकरीवन मिल जाते हैं और इन ही चारवेदों का अभी तक जो है विवरन इसका रेफरेंस परवचन करता यारिसी महरिसी बताते रहें कि हम इन वेदों अनुसार साधना करत अठा करवा रहे हैं और पांचमा वेद है सुक्षम वेद जिसको सवसम वेद भी कहते हैं जिसके विशे में स्रीमत भगवत गीता अध्धाय नमबर चार के सलोक नमबर बत्तीस में परमान दिया है उसमें बताया है कि जैसे गीता अध्धाय चार के सलोक पत्तीस से लेकर इकत्तिस तक जैसे जैसे भी कोई सादक सादनाएं करता है वो अपनी सादना को पापनास्थ जानते हैं, मानते हैं लेकिन इस परकार की यगों का यगमीन धार्मिक अनुष्ठानों का विश्तार से विवरन यथार्स जानकारी कौन सा ठीक है, कौन सा गल्ट है इसके सहीतन, सचीदानंद घनबर्म की वानी में बर्मने मुखे, संस्कर्त में लिखा है बर्मने मुखे यहाँ पर इन सिरीमत भगवत गीता जी के अनुवाद करता होंने यहाँ गडबडी कर दी इन्होंने लिख दिया, बर्मने मुखे का अर्थ कर रख्या है बेद की वानी, यह गल्त अनुवाद किया है क्योंकि बर्मने माने वेद नहीं होते बर्मने का अर्थ होता है नेक्ष्ट परभू यानि बड़ा भगवान सचीदानंद घन बर्म अब बर्मने का अर्थ हम इन्ही के अनुवाद में स्रीमद भगवत गीता अध्याए 17 के सलोक 23 से लेते हैं सलोक 23 में इन्होंने स्वयम ही लिखा है बर्मने का अर्थ लिखा है सचीदानंद घन बर्म और यहाँ बर्मने का अर्थ हैं थो तेज़े के 32 सलोक में ये स्वयम गल्द कर रहे हैं बर्मने का अर्थ कर रहे हैं वेद नई ये गल्द कर दिया श्रीमद भगवत गीता अध्याए 17 सलोक 23 में कहा कि ओम तद्सत इति निर्दे से बर्मने तिर्विध है समर्त है सचीदानंद घनबरम के सिम्रण का उसकी प्राप्ती का उसकी साधना का तीन प्रकार से सिम्रण किया जाने वाला ये तीन मंतर का ओम तत सत मंतर है जाप है ओम तो सिधा है तत और सत ये सांकेति गुप्त है तो सचीदा नंद घंब्रम की वाणी में चोथे जाय के 32 में स्लोक में सबस्ष किया है कि वो तत्व ग्यान है जो सचीदा नंद घंब्रम की वाणी में यानि पूर्ण प्रमात्मा ने प्रमेश्वर ने, सत्य पुरुष ने, पूर्ण ब्रम ने स्वेम आकर के अपने मुखारविंद से जो ग्यान बोला है सचीदा नंद घनब्रम की वानी कहलाती है ब्रहमने मुखे वो तत्व ग्यान है वो सुकसम बेद है वो पांचमा बेद है उसको तत्व ग्यान भी कहते है शिरिमत भगवत गीता अज्धाय नंबर 4 के सलोक नंबर 34 में कहा है कि उस ग्यान को उस तत्व ग्यान को तुपत्व दर्सि संतों के पास जाकर समझे उनको वी नमर बहुत से प्रार्थना करने से वी नमर तासे परसं करने से वँटत्व दर्सी संत तुझे उस तत्व ग्यान का पर्मातम ग्यान का यानि गीता ग्यान दाता से अन्य कोई पर्मातम है उस परमेश्वर की जानकारी देंगे उसके बारे में बताँऑंगे तो ये पांच वेद हैं चार वेदों से तक आप आसानी से परीचीत हैं जो प्रभू की प्यासे हैं वो वेदों से प्रिचीते इन चार वेदों से लेकिन पांचमा वेद जो है ये सचीदानंद घन ब्रहम की वाणी है ये कवीर वाणी है तो इन चारों वेदों में पूर्ण प्रमात्मा सत्यपुर्स अर्थात परमकसर ब्रहम की विसेश जानकारी है लेकिन इन चारवेदों में उसके पाने की विधी नहीं है उसकी बगती की साधना नहीं है इसी कारण से परमेश्वर कवीर देवजी ने, कवीर सहाब ने, पूर्ण परमात्मा ने, परमकसर ब्रहम ने लगवग छेसो वरस पहले सन तेरा सो अठाणवे में वो सत लोग से चल कर आए एक नवजाद सिसू का रूप धारन किया कमल के फूल पर कासी सहर में लहरतारा नामक तलाब के में विक्सित कमल के फूल पर, वो परमेश्वर नौजाद सिसू का रूप धारन करके परगट हुए उनको नीरू और नीमा नाम का एक जुलाहा दमपती उठा ले गया उन्होंने उनके संतान नहीं थी, वहाँ परमात्मा लीला में स्रीर से बड़े होने लगे और आगे चलके जुलाहा का कारिया करने लगे जिस कारण से वो परमात्मा जुलाहा कबीर नाम से परसिद हुए दानक कबीर नाम से परशित्वे उस परमेश्वर ने कबीर देव जी ने सचीदानंद घनबरम ने अपने कबीर वाणी में सचीदानंद घनबरम की वाणी में कहा था कि बेद मेरा भेद है मैं मिलू बेदन से ना ही और जोन बेद से मैं मिलू ये बेद जानते नहीं प्रमेश्वर कबीर देव जी ने ये कहा था जब ये सचीदानंद घनबरम गिवानी अपने मुख कमल से उच्चारन किया करते थे बोला करते थे जो धरमदास साहिब जी ने आदनी धरमदास जी ने लिपी बद किया था उसमें कहा कि धरमदास ये बेद मेरा भेद है जैसे श्रीमत भगुत गीता जी को अरदन को पातर बना के इस काल भगवान ने बरम ने श्री करसंदी में प्रवेश करके बोला था ऐसे परमात्मा ने अपने सामने अपने आप ही अपने मुखारविन थे इसलिए बरमने मुखे कहा इसको यानि परमात्मा के स्वें मुखारविन से उचारित है वो वो किसी की हल्प नहीं लेता जैसे ये काल लेता है श्री करसंदी के स्रीर की हल्प लेकर इसमें गीता का ज्यान दिया अब श्री मद्भगवत गीता भी बरमने मुखे नहीं है यानि पूर्ण परमात्मा परमेश सचीदानंद घंबरम के मुख से उचारित वानी नहीं है परमात्मा सचीदानंद घंबरम के दोरा दिये गए ग्यान को इस काल ने अपने पूत्तर श्री करसंद जी में यानि विस्णो जी में परवेश करका बोला तो वो सचीदानंद घंबरम की वानी नहीं है उसके मुख से उत्रित नहीं है ग्यान भले ही पूर्ण परमात्मा का ही दिया हुआ तो यहां हमने ये समझना है कि वो सचीदानंद घंबरम की वानी मैं प्रमेश्वन श्वम अपने मुखारविन से उत्चारन किया था कहा था कि बेद मेरा भेद है ये चारों बेद रगवेद, यदुरवेद, सामवेद और अथरवेद ये मेरी ही महिमा का गुनगान करते हैं मेरी ही जानकारी बताते हैं मेरी ही लीला का ग्यान दे रहे हैं लेकिन इन मेरनित विधी से मेरी प्राप्ती नहीं हो सकती और जिस वेद से मैं मिलूं ये चारों बेद जानते ना ही वो सचीदानंद घंबरम की वानी मैं और यही पवित्र शिरीमत भगवत गीता जी कह रही है चोथे दह के बत्तीस में स्लोक में कि इस परकार का धार्मिक यगों की जानकारी, धार्मिक अनुष्ठानों की साधनाओं की जानकारी सचीदा नंद घंबरम की वाणी में विस्तार से कहा गया है उनको करम जान, यानि वो काम करते करते ही हट योगादी करके जैसे दूसरे साधना करते हैं ऐसे नहीं, वो करम जान, यानि करते हो करम करते हुए उसकी साधना होती है और उसको जानकर उसके अनुसार साधना करने से तो सभी करमों से छूट जाएगा मुक्त हो जाएगा गीता जी एध्याए 4 के स्लोक 34 उस जान को तु तत्वा दर्सिस संतों के पास जाकर समझ और वो तत्वा दर्सिससंत तुझे प्रमातम्तत्वा जान देंगे यदि गीता जान दाता को उस वो जान होता तो अठारा अज्धाय जो नो उन्हें बोले कहे स्री करसंग जी के दौरा तो एक दो अज्धाय और भी लिख देता ये लिखने क्यों सकता नहीं थी किसी ततो दर्शी संद के पास जाकर समझे इसे सिद्ध है कि वो ग्यान सिरी मत भगवत गीता जी में नहीं है इसलिए गीता जी अज्धाय नमबर आठ के स्लोक नमबर एक में अरदुन ने पूछा के हे प्रभू आप ने गीता जी अज्धाय नमबर साथ के स्लोक नमबर 29 में 29 में जिस तत बर्हम की जानकारी दी है उसमें क्या कहा है साथ में जह के उनतीस में स्लोक में गीता ग्यान दाता कहता है कि मेरे आसरीत हो कै अर्थात मैं जो मार्ग दरसन कर रहा हूं जो मैं तुझे ग्यान बता रहा हूं इसको आधार मान कर जिन्होंने तत्वदर्सिस संथ की खोज कर ली जिनको तत्वदर्सिस संथ मिल गया और जो तत्वर्म को जानते हैं और पूरे अध्धात्मिक इस ग्यान से प्रीचित हैं और सभी कर्मों को जो जानते हैं वो केवल जरा और मरन से छूटने का ही परियतन करते हैं जरा मरन मोक्साय यतनती ये मम आसरीत यतनती ये बरन तत्विदू कर्षनम अध्धातम और अखिल कर्म यानी वो अखिल अध्धातम कर्षनम कर्म याननी सब कर्मों से अखिल माने सबी कर्मों से और पूरे अध्धातम ग्यान से और तत्वरम से प्रीचिता है इसका सिधा साइर्थ है साथ में 29 तीश चलो का के जो सदक केवल बुढपा और मृचू जरामीन वरदवस्था मरन माने मरत्यू इन दोनों से छूटने का जो प्रियतन करते हैं और जो ऐसा करते हैं उन्होंने मेरा इस ग्यान का आश्रे लिया है उन्होंने तत्वदर्शी संथ की खोज कर ली है और उनको फिर तत्वर्म की जानकारी होगी कि वो पूर्ण प्रमात्मा ही पूजा के योग है उसी से पूर्ण मौक्स होगा प्रमक्सर भ्रम से और वहीं उसी की साधना से जरा और मरन से छूट सकता है और वो विक्ती उस्तत भ्रम से प्रीचित है और सारे अध्धातम ग्यान से प्रीचित है और सभी कर्मों से प्रीची था वो विक्ती जो केवल जरा और मन से मुक्ती के लिए ही प्रियतन सील है साधना कर रहा है अब गीता ग्यान डाता चौथे द्याय के पांच में सलोक में नौ में सलोक में गीता जी के दूसरे द्याय के बार में सलोक में गीता जी द्याय नंबर दस के सलोक नंबर दो में और स्रीमत भगुत गीता द्याय नंबर चार के सलोक पांच और नौ में सपष्ट कह रहा है कि अर्दुन तेरे और मेरे बहुत से जनम हो चुके हैं तू नहीं जानता मैं चांता। मेरे जनम और करम अलोकिक हैं। तू और मैं पहले भी जनमे थे आगे भी हमारा जनम रहेगा ये ना सोच के हम केवर वरतमान में ही हैं। पिर दसमे धाय के दूसरे स्लोक में काहा है गीता ग्यान डाता ने मेरी उत्पत्थी को, मेरे जनम को ये देवता, इडिसी और सिद्ध नहीं जानते क्योंकि ये सब इनका उत्पत्थी कारण मैं हूँ, ये मुद से उत्पन हुए क्योंकि ये सब काल के दुवारा ही इनका जनम है। ये इसके पूत्र हैं। तो यहां गीता ग्यान दाता सात्मे जाए के यूंतिस में सलोक में कहता है, कि जो जरा और मरन से छूटने का परियतन करते है वो उस तत्परम से ततब्रम के बारे में अब आठमे ज्खे में पता चलेगा कौन है वो ततब्रम जो गीता ग्यान दाता से अन्य है तो आठमे ज्खे के पर्थम मंतर में सलोक में अरदुन ने पूछा किम ततब्रम वो ततवर्म कौन है फिर कौन है वो बगवान जिसको जानने के बाद फिर के उल्जरा और मरन शूटने का प्रेतन करते हैं तो पुन्यातमो आठमे धै के तीसरे स्लोक में गीता ग्यान दाता ने कहा कि वो परमक्सरवर्म है इसे सिद्ध है कि वो गीता ग्यान दाता से अन्ने है अब यहाँ जैसे गीता जी अध्धाय नमबर आठ के और सलोक नमबर तेरा में कहा कि अर्दुन ओम इती एकाकसरम बरहम विवहरन मा मनुसमरन ये परियाती तजन देहन सहियाती परमाम गतिम गीता ग्यान दाता कहता है कि अर्दुन मुझ बरहम कातो के उले को मकसर है उच्चारन करके सिमरन करने का और जो अन्समे में मेरा ही सिमरन करता हुआ जाता है तो मुझे पराप्त होता है मेरे वाली परमगती को प्राप्त होता है और ओम नाम ब्रहम का है ब्रहम की उपासना ओम की साधना से ब्रहम लोग प्राप्त होता है अब ब्रहम लोग परियंत आठ में जाए के सोल में सलोग में कहा के ब्रहम लोग परियंत यानि ब्रहम लोग तक भी गए हुए प्राणी फिर पुनर जनम में आते हैं उनका पूरण मोक्स नहीं होता जरा और मरंड से छुटकारा नहीं होता तो इसे सिद हो गया कि गीता ग्यान दाता अर्थात ब्रहम जो स्रीकर्सन जी में बोल रहा है ब्रहम की सादना से भी जरा और मरंड मोक्स नहीं होता चुटकारा नहीं होता अब गीता ग्यान दाता आठ में ध्याए के पांच और साथ सलोक में कहता है कि तु मेरा भजन कर मेरी भगती कर युद्ध भी कर और मुझे ही प्राप्त होगा फिर आठमे जहे के छटे सलोक में कहा है कि येक नियम है अरजुन जो विक्ती अंसने में जिस भी इश्ट में अपनी भावना रखे हुए शरीर ट्याग कर जाता है उसी को पराप्त होता है गीता जी अज़्धाय नमर आठके शलोक 8, 9 और 10 में कहा है के वो सचीदानंद घंबरम की जो साधना करता है जिसके विशे में सतर में अज़्धाय के गीता जी में और 23 में साधना कैसे होती है ओम तत सत इती निर्देसे बर्मने ब्रमने माने सचीदानंद घंब्रम उस सचीदानंद घंब्रम का तीन परकार के मंतर के सिम्रन का निर्देस है निर्देस मीन नथिंग एल्स फाइनल ओर्डर ये परमात्मा का निर्देस है और कोई मंतर नहीं ओम तो ब्रम का है औरतत औरसत ये सांकेती गुप्त कोड़ वर्ड है गुप्त मंतन ये दास बता सकता इस विश्वे में और इस दास से पराप्ट करके कोई वैसे बताता है तो वो अनदिकारी है, उसे कोई लाब होने वाला नहीं है और उसका भी बक्ती खंड हो जाता है जैसे किसी ने ड्राइविंग लाइसेंस बनवा लिया हो और फिर दूसरे के अब आप पे बनाने लग जा हो ऐसे ही प्रिंट करा के तो दोनों दोसी हो जाएंगे तो कहने का भाव यह है कि अब ओम तत सत ये तीन मंतर हैं तीन पर भू है ये ओम तो ब्रम का और जिसको सरपुर्ष भी कहते हैं शरपुर्ष सरपुर्ष अकसरपुर्ष परम अकसरपुर्ष इसको ब्रम को सरब्रम भी कहते हैं सरब्रम अकसरपुर्ष और परम अकसरपुर्ष ये तीन बगवान हैं सरब्रम तो ये 21 ब्रम हंड का स्वामी है ब्रम आविशनो महिस का प ये केवल 21 ब्रमांड का स्वामी है प्रभू है और दूसरा अक्सर पुरुष को हो चो अक्सर ब्रहम को हो ये साथ संख ब्रमांड का स्वामी है और तीसरा प्रम अक्सर ब्रहम है जो असंख ब्रमांड का स्वामी है श्रीमत भगुद गीता जहे 15 के सलोक नमर एक में तत्व दर्शी संत की पहचान बताई है कि उपर को संसार रुपी वरक्स है ये उपर को जड़तो पूर्ण परमात्मा है नीचे को तीनों गुंड रुपी साखा है गीता जहे 15 का सलोक नमर एक से चार का आपको सारांस बताता है इदास उटा लटकावा संसार रुपी वरक्स है अर्दुन जिसको उपर को जड़तो पूर्ण परमात्मा है परम अक्सर ब्रह्म है और जमीन से बाहर जो जितना पूर्ण दिखाई देता है जितना भी उसका पार्ट दिखाई देते हैं वरक्स के वो पेड़ कहलाता है वो तना है, सबसे पहले जमीन से बाहर निकलती ही, मोटा जो है वो तना वो अक्सर पुरुष समझो अक्सर ब्रहम समझो, अक्सर पुरुष मानो और उसके बाद एक मोटी डार निकलती है, उसको सर ब्रहम कहो, शर ब्रहम या सर पुरुष कहो, ऐसा जानो और उस डार के फिर तीन साखा हो यह तीनों गुण रूपी साखा रजगुण बिरमाजी, सद्गुण बेशनुजी, तमगुण शिवजी रूपी साखा है और पात रूप संसार हम आगे फिर पात रूप में हम संसार रूप में है अब उस वरक्ष को आहार कहां से होता है कहां से प्राप्ट होता है जड़ से तो वो ही जड़ रूपी पूर्ण प्रमात्मा प्रमक्सर वर्म ही इन स्पूरे संसा रूपी वरक्ष का धारन पोजिशन करता है अंडरस्टूड अब आगे चलते है शिरि मत भगुट गीता जी अज़ जहायः नंबर 15те सिलोक नंबर 16 और 17 तीन पुरस को हो, चे पर्भु को हो, चे बरहम को हो जिता जी अज़ जहायः नंबर 15 ऌजबस चे सॉलोक 16 में कहा εί stellen सर पुरस और अकशर पुरस सर पुरुस और अक्सर पुरुस ये दो भगवान है शर और अक्सर ये दो प्रभू हैं दो स्वामी है और इनका तथा इनके अंतरगत जितने प्राणी हैं सभी का सथूर सरीर नासवान है ये नासवान है इनकी जनम और मर्तु होती है लेकन जीव आत्मा तो सबकी ही अमर है कुटे की गधे की सबकी अमर है वो तो आगे जनम लेती रहती है अब इन दो पर्भूओं का दो बगवानों का दो बिर्मों का दो पुर्शों का पंदर में जाय के सोड़ में सलोक में इनका विवरन समाप्त हो गया अब सतर में सलोक में पंदर में अज्धाय के शिरीमत भगवत गीता के पंदर में अज्धाय के सतर में सलोक में कहा है शिरीमत भगवत गीता अज्धाय पंदरा अब सलोक सतरा में सफश कर दिया है इसमें सपष्ट कर दिया है कि पुरुषोतम यानि उतम पुरुष, पुरुष माने परभू, ब्रह्म, जिसको परम एकसर ब्रह्म कहते है वो तो इन सरपुरुष और एकसरपुरुष जो सोल में सलोक में वरनित हैं, पंदर में जाएगा गीता जी उन से कोई अन्य है, उतम पुरुषयतु अन्य है, उतम माने स्रेष्ट, पुरुष माने ब्रह्म कहो जैपरभू कहो परमात्मा कहो उतम ब्रह्म यानि परमकसर ब्रह्म तो कोई और है, अन्य है और परमात्मा इती उधारते, जिसको भगवान कहा जाता है भगवान उसे कहते हैं जो केवल सुख दे दुख नहीं देता प्रमात्मा उसे कहते हैं जो दुख नहीं देता केवल सुख सुख देता है और फिर कहा है निचली पंक्ती में के यह लोक तरह आविश्य विभरती अवैस्वर रहा है जो तिन्नों लोकों में परवेश करके सब का धारन पोर्शन करता है वो है अविनासी परमात्मा वह अविनासी परमेश्वर है वह है वास्तोम अविनासी वह सचिदानद घंब्रहम वह परमक्सर ब्रहम अब यहाँ थोड़ा सा भर्म उत्पन होता है स्रीमत भगवत गीता जी के पाठकों को के स्रीमत भगवत गीता अध्याय नमबर 15 के स्लोक नमबर 18 में गीता ग्यान दाता ये भर्म कह रहा है कि मैं तो परशोतम लोक वेद के आधार से मैं परशोतम परसिद हूँ लोक वेद किसे कहते हैं दंत कथा कहा सुना ग्यान जो वेद परमानित जो सद्गर्द परमानित ना हो लोक वेद कथा दंत कथा शिदा सारसंदो जो सुना सुनाया ग्यान आम व्यक्ति के दुवारा सुनाय हुआ गया अपने आपको प्रशोतम परसिद होने का कारण भी बता रहा है कि मेरे अंतरगत 21 बिर्माड में मेरे आधीन जितने पराणी है चाहे वो बिर्मा विशुनो महेस हैं चैर रंक है चैर राजा है चैर अन्य चिट्टी से लेकर हाथी ठक है ये सभी इस बिर्म के कंट्रोल में हैं ये इन से ताकतवर है जैसे श्री विश्णो जी 16 कला के परभू है इसमें 16 परकार की सक्तियां हैं और ये 1000 परकार के कलावाला है जैसे बगवान श्री विश्णो जी चैर भुजा के हैं तो ये काल 1000 पुजा का ब्रम सर पुर्ष जो 21 ब्रमान्ड का स्वामी है तो ये क्या कहता है कि मैं तो पुर्षोतन इसलिए परसिद हो रहा हूँ क्योंकि मेरे अंतरगत जितने भी पराणी हैं मैं उनसे उत्सरेस्ट हूँ उनते तगडा हूँ ताकतवर हूँ इसलिए मैं लोके वेदे पुर्षोतन परसिद हो सपष कर जिए कि आम नोट पुर्षोतन मैं पुर्षोतन नहीं हूँ पुर्षोतन तो पंदर में जाय के सतर में सोलोक में बताजिया कि ये उत्तम पुरुषकोचे पुरुषोतम को पुरुषोतम तो अन्य ही है जिसको परमातमा कहा जाता है और ये लोग तर्म आवी से विवरती अवैस्वर जो तीनों लोगों पर वेश करके सबका धारन पोश्ण करता वो है अभिनासी वगवान शिरीमत भकुद गीता जी अध्याय नमबर पंद्रा के सलोक एक से चार और सोला और सत्रा में ये तीन परभूप सपष्ट हो गए अब लोग वेद किसे कहते है सुना सुना आग्यान जो सचाई से दूर हो जैसे आज तक हम रजगुन बिर्माजी, सत्गुन विश्णुजी, तमगुन शिवजी को अजरो अमर कहा करते थे सुना करते थे ये लोग वेद सुना करते थे ये अज्यानी रिसी मैरिसी मनलेश्वर ये गुरू लेकिन ये वास्ताव में अभिनासी नहीं थे इनकी जीवनी में लिखा है शिरी मद देवी भागवत यानि देवी पुराण में सक्ती पुराण में गीता प्रेस गुर्वपुर से परकासित केवल हिंदी सचीतर मुटा टाइप इसके 123 पर 3 रे सकंदव विश्णु जी सुम्स विकार करते हैं के तुम सुद सुरूपा हो ये सारा संसार आप से उदवासित हो रहा है और मैं बर्मा और संकर विश्णु जी करें हमारा तो जनम और मर्टू होता है अवीर भाववन जनम तिरो भाववन मर्टू होता है हम नित नहीं हैं हम अविनासी नहीं है फिर संकर भगवान कहते हैं कि माता जब आप से ही बिरमाजी का जनम हुआ आप से विशनुजी का जनम हुआ तो फिर क्या मैं तमोगुन लिला करने वाला संकर आपका पूतर नहीं हुआ और हम आप ही से उत्पढ़ हैं हम तीनों गुणों युक्त हैं और हम केवल नियमत कारिय ही कर सकते हैं यानि जिसका जैसा वर्क डन ही दे सकते हैं किसी की किस्मत में किसी के प्राहरद में कोई दुख है उसको निवारण नहीं कर सकते कम और अधिक नहीं कर सकते तो ये लोक वेद था जो हमें सुना जाता था कि यहां दुरु अमरहिंन के कोई माता पिता नहीं है यह सरुवेश्वर हैं भहिश्वर हैं अन्ध कोड़ बर्मांड के सूमी है इसको लोक वेद कहती है तो यहां गीता ग्यानदाता पंधर में जाए के 18 में स्लोक में कहता है कि मैं तो लोक वेद के आदार से पुर्शोतम पर सिध हूँ कारण बताता है कि मेरे अंतरगत 21 बिर्मांड में जितने भी प्राणी हैं उन से मैं तगड़ा हूँ उत्म हूँ यहां तगड़ा किसने मानने है जैसे यह रिसी वया करते हैं एक रिसी ने एक शिद्ध ने कोई एक सिध्धी प्राफ्ट कर ली और दूसरे के पास दो होगी तो दो वाला उस से उत्म माना जाता है बाकि दोनों चोड़ चपट तो ऐसे यह एक हजार भुजा का मालिक है एक हजार कला हैं इसके पास और अन्ने इसके अंतरगत जो पर भू हैं शिरी सत्कुन विश्रुजी शिरी रज्गुन बिर्माजी और शिरी संग शिरी तमगुन ये सोला कला के पर भू हैं ये वसे तीनों ही सोला सोला कला के पर भू हैं एक जैसी पावर हैं इनकी बाकि शिरी विश्रुजी ज़्यादा सूप परसिद हैं क्योंकि हम इनको ज़्यादा मानते रहें अपनलोक वेद क्या दार से मैं तो देते रहें शंकर बगवान जी को भी परलल देते रहे जब कि ये तिन्नों के तिन्नों चार भोजा योगते हैं एक जैसी पावर है एक जैसे ही विभाग है इनके जैसे एक प्रांट में मंत्री होते हैं तो ये एक बर्मान रूपी प्रांट में ये एक एक विभाग ये मंत्री है रजगुन व विश्णु जी तमगुन विवाग के शिव जी तो ये लोक वेद था जो हम इनको सर्वेस्वर कहते थे सारे अखिल बर्महंड का स्वामी श्रीविक किर्शन जी को कहते हैं नहीं ये लोक वेद है दंद कथा है सचाई से बहुत परे है ऐसे ही गीता ग्यान दाता कहता है कि मैं तो लोक वेद के आदार से पुर्शोतम परसित हूँ आयम नोट पुर्शोतम पुर्शतु अन्य वो सतर में सलोक में पंदर में धाय के गीता जी में सपष्ट कर दिया अब ये परम अक्सर पुर्शतु अन्य वो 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 परम अक्सर सर ब्रहम और अक्सर ब्रहम से उसके पाने का केवल ओम तत सत ये तीन मंतर के जाफ का प्रावधान है नर्देश है नर्देश का अरत होता है बस डारेक्शन है या और कुछ नहीं अब गीता जी अज्धाय नमर आठ के स्लोक नमर एक पर हम फिराते हैं अब अर्दुन ने अपरान्त और सारे जातों से परीचित होने के उपरान्त और सभी कर्मों से जो परीचित हो जाता है वो इस संसार की किसी वस्तु को ना चाह कर केवल जरावधार और मरन से छुटने का ही प्रियतन करता है तो आठमे ज्धाये के पर्थ्मंतर में पूछा वो किम तत्बर Bem जिसको जानने के उपरांद फिर यहां की वस्तो की डिमांड आत्मा नहीं करता तो इसका उतर आठमे द्या के तीसरे स्लोक में दिया है कि वो परमकसर ब्रम है वो श्रीमत भगुत गीता अध्धाय नमबर 15 के स्लोक नमबर 17 में जिसके विसे में जानकारी है अब फिर हम आठमे द्या को लेते हैं आठमे द्या के पांच और साथ में गीता ग्यान दाता कहता है मेरी भगती कर और मेरे में भावाला बन मुझ में भावित रहे अब हम जिस पर आसकत रहेंगे अंत समय तक उसी में हमारी भावना बनी रहेगी और फिर अंत समय में जहां आसा ताबासा होई ये सुकसम वेद की वानी है जहां आसा ताबासा होई और मन करम वचन सुमरियोस होई जिस भी इस्ट की आप उपासना करते हो उसको मन करम वचन से जाप करना तब जहां आसा रहेगी जिसमें भावित रहोगे अन्समें तक जिस पर आसकत रहोगे उसी को प्राप्त होगे जहां आसा ताबासा हुई यही गीता जिद्धा है नमबर आठ के सुलोक नमबर छे का निसकरस है जो अभी आपको बताया कि जहां आसा ताबासा हुई मन कर्म वचन सुमरियो सोई अब आठमे अज्धाय के सातमे सलोक में गीता गयान दाता कहता तो युद भी कर और मेरा सिमन कर मुझे ही प्राप्त होगा बिलकुल अपने सिमन के बारे मिशने बता जिया मेरा तो ओम एक अकसर है मुझे बिलकुल आठमे जाएके तेरमे सलोक में नथिंगे और मेरे ओम नाम का जाफ करके कहा जाएगा बिलकुल प्राप्त होगा इसकी परम गिता जीमी कहा कि बिलकुल प्रियंत भी गए हुए पराणी फिर वापस जनमर्तुम आते हैं का जरा और मरन नहीं खतम होता समापनी होता इसलिए साथ में जाय के अठारमे स्लोक में गीता ग्यान दाता कहता है कि मेरी गती भी अनुतमाम अनुतमाम मने कती गटिया एसरेश्ट अती एसरेश्ट अनुतमाम और ये अग्यानी रिसी मेरसी लोग बेद के आधार से कहते हैं अनुतम का अर्थ भी बदल दिया नहीं इनों ने थे अनुतम का अर्थ भी अनुतम कोई और ना हो अनुतम का अर्थ ये होई नहीं सकता फिर भी इनके लोक बेद से हम मानें कि ये इसका अर्थ करते हैं जिससे उत्म कोई और गती ना हो फिर अठार मेधाय के वैसेट में सलोक में और वो किस किस तरफ संकेत कर रहे हैं अपने से अन्य किसी और परमेश्वर की सर्ण में जाने को कह रहे हैं कि जहां जाने के बाद फिर परंस्यानती होती है और सनातन परमधाम पराप्त होता है जैसे पंदर में जाय के एक से लेकर चार में यही परमाना है कि तत्व दर्सी संत जो होगा उसकी पैचान बताई है उटा लटके वे संसार रुपी वरस के दो सभी भी भाग बता देगा सै वेदवित वो तत्वद असी संत है उसके पस्तात उस परमेश्वर के प्रमपद की खोज करनी चाहिए जहाने के बात प्रमपद की फिर लोटके संसार में कभी नहीं आते और केवल उसी की पूजा करनी चाहिए नतिंग ऐलस और यहां यदी ये कहते हैं अठर मेश्वर के बारे में भी अनाड़ी अग्यानी रिसी मेरीसी मंडलेस्वर कहते हैं किरसन जी अपने बारे में कह रहे हैं कि मेरी सरण में आ जा रहा है कमाल की आद्म उत जाने की कह रहे हैं कि अपनी सरण के बारे में कह रहे हैं गुमा फिरा के कहते हैं तो यहां इनकी सोच कमजोर है इनका ग्यान ठीक नहीं तो यहां गीता जी दैनमर साथ के स्लोक नमर ठार तो नुमे स्लोक में, दूसे दै के बार में स्लोक में, दस में दै के गिता जी गिताГयांटरताailleurs कहता है अजितम तेरे और मेरे बहुत जन्म हो चुके हैं, तू niez जानता, मैं जानता हूं। इसे सिद्ध है कि यह परमगती नहीं हुई। जनमर्तु रहा तो यह कष्ट पे कष्ट रहेगा और इसलिए उसने कहा है उस प्रशोतम उत्तम पुर्शतु अन्य उस प्रमेश्वर की सरण मजा उसकी किरपा से ही तो प्रमसानती को और सनातन प्रमधाम को प्राप्त होगा जहां जाने के बाद फिर कभी लोटकर संसार मा नहीं आते है तो यहां इनकी ये टिपनी ये कहना भी गलत सिध हुआ साथ में धैके अठर में इस लोग के विसे में अनुतमाम का अर्थ ये करते हैं जिससे उत्तम कोई ना हो वो भी गलत सिध हो गया क्योंकि वो गीता ग्यान दाता किसी और प्रमातमा पुर्शोतम के बारे में जो उत्तम पुर्शतुए ने और उसी की साधना के लिए प्रमान कर रहा है उसकी साधना का मंतर भी बता रहा है सतर में दाय के तेईसमें सलोक में लेकिन वो इनकम्पलीट है इसलिए स्रीमद्भगुत गीता दाय नमबर 4 के सलोक नमबर 34 में कहा है जो चोथे दाय के 32 में सलोक में जिस सची दानन्द घनबरम की वानी की जानकारी दी है वो है तत्व ग्यान उस तत्व ग्यान को किसी तत्व दसी संद से पूछो समझो वो बतावेंगे उस परमातम तत्व का ग्यान देंगे तुझे तो वो परमातम तत्व परमक्सर ब्रम है और उसके पाने का मंतर है ओम तत्सत ओम ब्रम का, शर्पुरुष का, जो गीता जी अध्ध है, नमबर 15 के, सलोक नमबर 16 और 17 में, तीन पुरुष, पुरुष को हो, पर्भु को हो, स्वामी को हो, ब्रम को हो, ये तीन ब्रम है, तीन पुरुष है, शर्पुरुष ये ब्रम है, शर्पुरुष ये ब्रम है, शर् अक्सर पुरुष ये साथ संग ब्रमांड का स्वामी है, ये साथ संग ब्रमांड का स्वामी है, ये अक्सर पुरुष कहो चाहिए इसको अक्सर प्रहम कहो, और जो पंदर में जाय के सतर में सलोक में कहा, उत्म पुरुष है तु अन्य परमा तुमायती उधारते हैं, वो है अक्सर पुरुस कहो चे उसे परम अक्सर ब्रह्म कहो वो है वास्तव मविनासी परमात्मा उस परम अक्सर ब्रह्म के पाने काठ में जहे के आठ नो दस में सपष्ट का है कि उसकी भक्ती करेगा तो उस सचीदानंद घन ब्रह्म की यानि उस दिव परम पुरुस की उस पूर् उसके पाने का मंतर ओम, तत, सत ओम तो ये सर बर्म का, सर पुर्ष का प्सुंजौ एकिसी बिरमाण के स्वामी का और अक्सर पुर्ष का ये सांकेतिक है ये ओम और तत मिलकर ये दो अख्र का एक सत नाम बनता है और तीसरा जो सत है सतर में जाएगे टैईस में स्लोक में वो परमक्सर बर्laम का मंतर है ये गुप्ट हैं तत और सत ये संकेतिक हैं कोर्ड वर्ड है ये दास बताता है और जिनको ये तीनु मंतर परापत है उनको ये ग्यान जो दास बता रहा आसानी से समझ में आता है तो गीता अध्याय नमर आठ के स्लोक नमर आठ नो दस में कहा कि जो उस प्रमात्मा सचीदानंद घंबरम की भक्ति करता हुआ अंत समय में शरीर त्या कर जाता है और अपने प्राण यानि जीव को स्वांस को बर्कुटी के माध्य में सचीर कर लेता है अपने आप हो जाता है इस वक्ति किशे अपने आप होगा सब करिया है जैसे इन दन स्टार्ट कर दिया और गाड़ी ओके है तो अपने आप गेर लगते हैं गेर चालेंगे ब्रेक सारे काम एटोमेटिक करेंगी तो उनको जब हैंडल किया जाएगा तो इसी परकार इस परमात्मा की सत वक्ति से ये सरी रूपी गाड़ी स्टार्ट हो जाती है अंदर की सब करिया प्रार्म हो जाती है